हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? This is O.P. Gupta, your math mentor on this beautiful channel of yours MATHMISSION by O.P. GUPTA. तो जैसा कि आपने स्क्रीन पे देख ही लिया होगा बच्चों, आज हम प्लेजर टेस्ट सीरीज डिस्कस करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ के लिए। ये टेस्ट सीरीज हमारी CBSE 21 sample paper book में से ली गई है। इसके डिटेल्ड सॉल्यूशन हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए जरा विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा बच्चों CBSE sample paper PTS 17, जो कि हमारे CBSE 21 sample question papers book में से लिया गया है। इस पेपर का सॉल्यूशन आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे। अगर अभी तक आप लोगों ने ये बुक परचेज नहीं की है तो किस बात का वेट कर रहे हो? इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना या फिर पिंड कमेंट चेक कर लेना, वहां पर आपको फ्लिपकार्ट का डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा। फटाफट इस बुक को परचेज कर लो, ठीक है ना। वैसे अगर आप लोग ये बुक पहले से परचेज कर चुके हैं तो फिर वीडियो में अपने स्कूल का नाम लिखना मत भूलना, ठीक है बच्चों। अब इससे पहले कि हम लोग आगे बढ़ें, फटाफट इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लो ताकि हर इंपॉर्टेंट वीडियो की अपडेट आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहे। मोर ओवर इस वीडियो को लाइक करने के बाद अपने सभी क्लासमेट्स को भी शेयर कर देना, ठीक है बच्चों। अब फाइनली चलते हैं और अपने पीटीएस का सॉल्यूशन डिस्कस करते हैं, ठीक है जी। तो ये रहा बच्चों सैंपल पेपर PTS 17 का डिटेल्ड सॉल्यूशन। तो चलते हैं जरा वन बाय वन इसके एक एक क्वेश्चन को हम देख लेते हैं। वैसे बच्चों इसका क्वेश्चन पेपर आपको हमारे CBSE 21 sample question paper book में मिल जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर सेक्शन ए जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस हैं। यहाँ पर मैंने ऑप्शंस भी डिस्प्ले किए हुए हैं और डिटेल्ड सॉल्यूशंस भी डिस्प्ले कर रखे हैं, ठीक है बच्चों। तो आप एक काम करिए, स्क्रीन को पॉज करके या तो नोट्स बनाते चलो या फिर स्क्रीनशॉट लेते चलना, ठीक है ना। यहाँ पर क्वेश्चन 1, 2 एंड 3 के आपको करेक्ट ऑप्शंस और डिटेल्ड सॉल्यूशंस भी दिख रहे होंगे। क्वेश्चन 4 का यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन अभी आपको दिख रहा होगा और अब हो गया इसका कंप्लीट सॉल्यूशन भी आपके लिए विजिबल, ठीक है बच्चों। आगे बढ़ते हैं जरा क्वेश्चन 5 के आगे वाले क्वेश्चन चेक करते हैं। तो 5, 6, 7, 8 इन सभी के कंप्लीट सॉल्यूशन और करेक्ट ऑप्शन आपको डिस्प्ले हो रहे होंगे बच्चों, ठीक है ना। क्वेश्चन 9 का भी सॉल्यूशन अब आपके सामने आ चुका है इसके करेक्ट ऑप्शन के साथ। क्वेश्चन 10 भी आपको दिख रहा होगा और क्वेश्चन 11 का करेक्ट ऑप्शन ये रहा, इसका एक लाइन अभी यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है। बाकी चीज़ें मैं अगले पेज पे आपको दिखाता हूँ। तो ये रहा आपके क्वेश्चन 11 का रिमेनिंग पोर्शन। यहाँ पर आपको ग्राफ भी दिख रहा होगा और ये टेबल भी दिख रहा है जहाँ पर कॉर्नर पॉइंट्स और वैल्यू ऑफ जेड मेंशन है, ठीक है बच्चों। फिर क्वेश्चन नंबर 12 भी आपको दिख रहा होगा और क्वेश्चन नंबर 13 भी कंप्लीटली आपके सामने है।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 14 के आगे वाले क्वेश्चन देखते हैं। तो 14, 15, 16 एंड 17 कंप्लीट सॉल्यूशन और करेक्ट ऑप्शंस दोनों आपके सामने डिस्प्ले हो रहे हैं बच्चों, ठीक है ना। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 18 का भी कंप्लीट सॉल्यूशन अभी आपके सामने नहीं है, इनफैक्ट करेक्ट ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। कंप्लीट सॉल्यूशन देखो नेक्स्ट पेज पे यहाँ कंप्लीट हो चुका है क्वेश्चन 18 के लिए। ये रहा इसका कंप्लीट सॉल्यूशन और करेक्ट आंसर और करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर आपको डिस्प्ले हो रहा होगा बच्चों, ठीक है ना। अब इसके बाद असर्शन रीजन वाले क्वेश्चंस यानी क्वेश्चन नंबर 19 एंड क्वेश्चन नंबर 20, इनके करेक्ट ऑप्शन और कंप्लीट एक्सप्लेनेशन आपके सामने अब आ चुका है। इस तरीके से सेक्शन ए के सभी क्वेश्चन हम लोगों ने डिस्प्ले कर दिया है आपके लिए। अब सेक्शन बी की बारी है यानी टू मार्कर क्वेश्चंस। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 21 में दो क्वेश्चन है बेसिकली, यहाँ पर अल्टरनेटिव आपको दिख रहा होगा। क्वेश्चन 21 का कंप्लीट सॉल्यूशन आपके सामने डिस्प्ले हो गया है बच्चों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 22 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 का यहाँ पर सॉल्यूशन आपको डिस्प्ले हो रहा होगा बच्चों, ठीक है ना। क्या इसका कुछ पोर्शन नेक्स्ट पेज पे भी है? अभी देखते हैं जरा। यस, एक लाइन नेक्स्ट पेज पे भी है क्वेश्चन नंबर 22 का, यहाँ पर सॉल्यूशन कंप्लीट हो गया, ठीक है बच्चों। फिर क्वेश्चन नंबर 23 को देखते हैं जरा। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 23 का डिटेल्ड सॉल्यूशन कंप्लीटली आपके सामने डिस्प्ले हो चुका है इसके अल्टरनेटिव के सॉल्यूशन के साथ, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर 24 को देखिए, क्वेश्चन 24 का भी कंप्लीट सॉल्यूशन आपके सामने है और क्वेश्चन नंबर 25 का भी कंप्लीट सॉल्यूशन आपके सामने आ चुका है बच्चों, ठीक है ना। तो फिर टू मार्कर तो खत्म हो चुके हैं। अब जरा हम थ्री मार्कर क्वेश्चंस यानी सेक्शन सी की तरफ चलते हैं। तो ये रहा सेक्शन सी का पहला क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर 26। इसमें भी अल्टरनेटिव है, अल्टरनेटिव का सॉल्यूशन आपको नेक्स्ट पेज पे डिस्प्ले होगा। फिलहाल क्वेश्चन नंबर 26 के पहले पार्ट का सॉल्यूशन आपके सामने है। अल्टरनेटिव यानी सेकंड पार्ट का सॉल्यूशन नेक्स्ट पेज पे अब आपके सामने डिस्प्ले हो रहा है बच्चों, ठीक है ना। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर 27 का सॉल्यूशन देख लेते हैं। ये रहा क्वेश्चन नंबर 27 का कंप्लीट सॉल्यूशन और इसके अल्टरनेटिव का भी कुछ पोर्शन आपके सामने डिस्प्ले हो रहा है, कंप्लीट नहीं है, डोंट वरी। ये रहा इसके अल्टरनेटिव का भी कंप्लीट सॉल्यूशन आपके लिए अब मैं डिस्प्ले कर चुका हूं, ठीक है बच्चों। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 28 जो कि इंटीग्रेशन पर है। इसके दो स्टेप्स तो इसी पेज पर डिस्प्ले हो रहे हैं, पेज नंबर 5 के ऊपर, और बाकी स्टेप्स अगले पेज पे हैं। चलिए मैं आपको वो भी डिस्प्ले कर देता हूं। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं क्वेश्चन 28 का सॉल्यूशन, कंप्लीट आंसर ये रहा बच्चों, ठीक है ना। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर 29 की बारी है। क्वेश्चन नंबर 29 यहाँ पर इसमें अल्टरनेटिव भी है, डिफरेंशियल इक्वेशन का क्वेश्चन है। फर्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन यहाँ पर कंप्लीट हुआ, अल्टरनेटिव का सॉल्यूशन अब स्टार्ट होगा और यहाँ पर आप चेक करिए कुछ पोर्शन आपको इस पेज पे कंप्लीटली डिस्प्ले हो रहा है, रिमेनिंग पोर्शन नेक्स्ट पेज पे आ जाएगा। और ये रहा यहाँ पर पेज नंबर 7 पे remaining portion of question number 29, ठीक है ना, उसके अल्टरनेटिव का। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर 30 की बारी, जो कि लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम में से क्वेश्चन दिया गया है। इसका ग्राफ आपके सामने है और corner points and value of Z को रिप्रेजेंट करने वाली टेबल भी दे रखी है। आंसर यहाँ पर मैंने कंक्लूड किया हुआ है, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर 31 को देखते हैं जरा। क्वेश्चन नंबर 31 का कंप्लीट सॉल्यूशन अभी आपके सामने डिस्प्ले हो चुका है बच्चों, ठीक है। फिर सेक्शन डी की बारी, यानी 5 मार्कर क्वेश्चंस। तो 5 मार्कर क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर 32 का कुछ पोर्शन यहाँ पर है, डायग्राम के साथ है, और रिमेनिंग पोर्शन नेक्स्ट पेज यानी पेज नंबर 8 पे डिस्प्ले मैं करने वाला हूँ, ये रहा जी, ठीक है ना। तो क्वेश्चन नंबर 32 का भी काम हो गया। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर 33 को देखते हैं। तो क्वेश्चन 33 के फर्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन कंप्लीटली आपके सामने है। सेकंड पार्ट यानी अल्टरनेटिव का सॉल्यूशन का कुछ हिस्सा अभी आपको डिस्प्ले हो रहा होगा। रिमेनिंग पोर्शन अब आपके सामने कंप्लीटली आ चुका है क्वेश्चन नंबर 33 के अल्टरनेटिव का, ठीक है बच्चों। चलें आगे, क्वेश्चन नंबर 34 को देखते हैं। क्वेश्चन 34 का सॉल्यूशन ये रहा आपके सामने। क्या इसका भी कुछ पोर्शन नेक्स्ट पेज पे है? अभी दिखा देता हूं आपको। फिलहाल इसका स्क्रीनशॉट ले लो या फिर नोट्स बना लो, ठीक है ना। अगले पेज पे इसका बचा हुआ पोर्शन आपको अब डिस्प्ले हो रहा होगा, ठीक है बच्चों। और इसमें एक अल्टरनेटिव भी है, तो अल्टरनेटिव का सॉल्यूशन ये रहा आपके सामने, कंप्लीटली विजिबल हो चुका होगा क्वेश्चन नंबर 34 के अल्टरनेटिव का सॉल्यूशन, ठीक है बच्चों। फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर 35 को देखते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 35 का सॉल्यूशन आपको डिस्प्ले हो गया होगा बच्चों। इसके एक या दो स्टेप तो अगले पेज पे भी होंगे, तो मैं अभी आपके लिए डिस्प्ले कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 35 का एक स्टेप अगले पेज पे है, यहाँ पर मैंने फाइनल सॉल्यूशन को कंक्लूड किया हुआ है, ठीक है बच्चों। इसी के साथ सेक्शन डी का भी खात्मा हुआ। अब सेक्शन ई की बारी है, यानी केस स्टडी टाइप के क्वेश्चंस। तो यहाँ पर आपको टोटल 3 क्वेश्चंस मिलेंगे। Question number 36 and question number 37 में आपको 3 पार्ट्स मिलेंगे। थर्ड पार्ट में आपको इंटरनल चॉइस मिलेगी और क्वेश्चन नंबर 38 में दो ही पार्ट्स मिलेंगे, उनमें कोई चॉइस नहीं होगी। तो यहाँ पर क्वेश्चन 36 का फर्स्ट पार्ट, सेकंड पार्ट और थर्ड पार्ट आपके सामने कंप्लीटली विजिबल है। थर्ड पार्ट के अल्टरनेटिव का कुछ पोर्शन आपको दिख रहा था, अब कंप्लीट आपको दिख रहा होगा, ठीक है बच्चों।
आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन 37 को देखते हैं। क्वेश्चन 37 का फर्स्ट पार्ट आपके सामने है, सेकंड पार्ट भी आपके सामने है, थर्ड पार्ट भी आपके सामने डिस्प्ले हो रहा है। इसके बाद थर्ड पार्ट के अल्टरनेटिव का कुछ हिस्सा अभी आपको डिस्प्ले हो रहा है, बाकी हिस्सा चलिए मैं अब आपको दिखाता हूं। तो यहाँ पर 37 के थर्ड पार्ट का अल्टरनेटिव कंप्लीटली आपके सामने विद सॉल्यूशन डिस्प्ले हो चुका है बच्चों, ठीक है ना। अब इसके बाद क्वेश्चन 38 जिसमें दो ही पार्ट्स होंगे, कंप्लीटली फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट के डिटेल्ड सॉल्यूशन के साथ आपके सामने डिस्प्ले हो रहा है। तो इस तरीके से हम लोगों ने PTS 17 का डिटेल्ड सॉल्यूशन आपके लिए डिस्प्ले कर दिया है। अगर किसी क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम है, यानी डिटेल्ड सॉल्यूशन देखने के बाद भी आपको समझ में नहीं आया, तो मुझे कमेंट करके बताना, उस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए मैं सेपरेटली आपके लिए वीडियो लेक्चर रिकॉर्ड कर दूंगा। ठीक है बच्चों, अब हम लोग मिलेंगे अगले पीटीएस में नेक्स्ट पीटीएस के सॉल्यूशन के डिस्कशन के साथ। वैसे बच्चों, अगर आप लोग सोच रहे हैं कि मैंने इस पीटीएस के सॉल्यूशन को कंप्लीटली सॉल्व करके डिस्कस क्यों नहीं किया, तो इसके लिए आप लोग ये वाला वीडियो एक बार चेक कर लेना, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वैसे मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, आने वाले टाइम में PTS 21, PTS 22 ये वाले टेस्ट भी आप लोगों के लिए मैं डिस्कस करूँगा, जो कि हमारी CBSE 21 sample paper book में नहीं है। बस इसी तरीके से आप लोग अपना प्यार और सपोर्ट हमारे साथ बनाए रखना। With that being said, don't forget to hit the like button of this video, share this video with all of your classmates and also subscribe to this channel and turn all the notification on, ताकि हर वीडियो की अपडेट आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहे। चलिए बच्चों, मिलते हैं अब नेक्स्ट लेक्चर में। Till then, be good, take care, keep watching. Thank you.